अगलो नहीं आप सभी के हमारी स्वागत अब जो स्टार्ट कर रहे हैं वह पढ़ेंगे हम लिनियर इंडिपेंडेंस बेस एंड डायमिंशन इसके बारे हम इस लेक्षर में पढ़ेंगे तो सबसे पहले देखते हैं लिनेर इंडिपेंडेंस इसका सबसे एजी ली एगजां और नोर्थ ये कि अगर हम हम बात करें इस क्या है नौर्थ एस्ट नॉर्ध इस्ट की बात करें तो यह है मारे पास नौर्थ वेस्ट नौर्थ वेस्ट वेस्ट इस तरह की जिए जिसको कॉम्बिशन के फॉर्ममेल लिखा जा सकता हैं तो वह तो होगे हमारे पास dependent dependent और यह लिखा जा सकता है हमारे पास independent अब फिर मैथमेटिकली फ़र्म देखते हैं mathematical form डेफिनेशन यह हमारे पास डेफिनेशन है let v1 v be a vector space and let v1 v2 dot dot vp with a set of vectors in v यह हमारे पास कुछ vectors के set है then v1 v2 dot dot vp is linearly independent if and only if scalar c1 c2 cp satisfying the equation and this equation को satisfy करने बाले है c1 v1 plus c2 v2 dot dot cp vp equal to 0 इस equation को satisfy करने वाले अगर हमार पास को equation satisfy हो रही है तो इसके एक मात्र unit solution unique solution जो होना चाहिए unique solution क्या होना चाहिए travel solution जो कि c1 बराबर c2 बराबर सारे term जो है cp बराबर 0 यानि सारी c जो है वो 0 हो तो इस condition हम कहते है है यह जो यह जो बीवन बीटू जो भी सेट सेट ओफ वेक्टर्स है यह लिनियर्ली इंडेपेंडेंडेंट थे अगर हमार पास कोई भी एक नौन जीरो मिल जाता है देर आर स्केलर सी बन सी डूट डॉट डॉट सी पी एटलीस्ट वन ओफ विच नौन जीरो रोगा दैसे लिए सिबन की सीटो सिट्रीजिऴुड आप इसके लर्ष जे और और सपोजगीन हो लिए कि थीजिव नौर्ट उक्वल टु जीयरो से ट्रीジों है रों नोट उक्वल टुझ जीयरो है तो हमारे बास वीटी को यहां से हम लिख सकते थे यहां से हम यहां पर लिखना चाहें तो यह हो जाएगा बागी साइट जीरू जाके यह वाइल टर्म आ जाएगी तो यह आ गया हमारे पास सोलुशन आ गया यानि एक भी हमारे पास नवीघ्र है तो उसको जो बेक्टर से और बागी जो वेक्टर सें उनके लिनियर कॉंडिशन की फोर्म में लिखा जा सकता है यहां पर यह थोरह में हमारे पास a set of vectors v1 v2 dot vp with v1 not equal to 0 जिसमें v1 not equal to 0 is linearly dependent if and only if some vj is linear combination of the preceding vectors v1 dot vj minus 1 यानि कि यह हमारे पास करा है कि हमारे पास v1 जो है वो suppose with v1 not equal to 0 is linearly independent जो है वो linearly independent linearly dependent है if and only if कब होंगे if some vj is linear combination of the preceding vectors यानि जो vj जो होगा और बाकी जो vectors होंगे उनके linear combination के रूप में लिखा जा सके जैसे example है a1 हमारे पास यह है a2 यह है a3 यह है हम हमें सोख करना है कि यह linearly dependent है तो यह सोख करने के लिए कि बेसिकली हमें सोख क्या करना होगा कि कॉंस्टेट लेके alpha लेने है यह लेने इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास a1, b1 और c1 जो है कोई ना कोई एक जो non zero मिल जाएगा जिसके लिए यह ट्रम satisfy कर रहे होगी तो इसको आप solve भी कर सकते हो सॉल्व करने के लिए simply कुछ नहीं करना a की value यहां पर multiply करोगे b की value यहां multiply करोगे c की अंदर के हाटरम से multiply होगी और कुछ equations बनेंगे equations को 0 के equal put करेंगे तो a, b और c की value हमारे पास निकल आएंगे यह तो यह हो गया हमारे पास और यहांने जो क्या है it is clear that a1 and a2 are linearly independent a1 और a2 जो है वो linearly independent है i a1 cannot be written as the scale multiple of a2 and vice versa जो a1 और a2 जो है वो linearly independent है यह आप check नहीं कर सकते हो since the two one entry of the a1 is 0 two one entry है two second row first column है 0 the only way to get minus two in the two one entry is a3 to multiply by minus two यानी कि हमारे पास minus इसमें हमारे पास अगर इनको linear combination a1 और a2 की linear combination लिखना चाहिए तो simply जो first only way कौन साहिए तो इसमें minus 2 से multiply करना होग a2 में यह होग minus 2 से multiply करने पर और यहां पर देखे तो यहां पर इस तरह यह टर्म 0 है बट यहां minus 3 से multiply करना होगा तो यहां पर हमारे पास 3 से multiply करना होगा तो 3 a1 minus 2 a2 मतब 3 a1 दोनों को basically add करना है यह हमने minus 2 का multiply किया था यह होगा है minus 2 a2 तो यह हमारे पास a3 के equal है यहां से हम कह सकते हैं कि यह जो है a1 और a2 के linear combination की फॉर्मेल लिख दिया यह हम यह कहें 3 a1 minus 2 a2 sorry 2 a2 minus a3 equal to 0 तो यहां पर c1 क्या गया c1 3 आ गया c2 जो है वो minus 2 आ गया और c4 जो है वो minus बना गया यहां कि non 0 c1 c2 c3 है तो यह हम कह सकते हैं यह जो term है हमारे पास है यह हमारे पास जो sorry यह बेक्टर्स चैट ओ बेक्टर्स था यह लीनियरली dependent है linearly independent के फिर्ट्स हमने example previous वीडियो में भी देखे थे यहां पर हम basis क्या होता है इसको simply definition में एक बार देख लेते हैं next वीडियो में इसको or theorems और इसके example जो है वेक्टर्स बेक्टर्स भी होगे जाह लाबर जहां पर वीडियो डॉटट डॉट वी के इन डवलू जो कि इन डवलू में उस सेट ओ वाग्टर्स है इस सेट दूब्यू बेशिस फो डवलू इस डवलू के लिए बेशिस कहलाते हैं अगर the set B the set B span all of W that is W पराबर span of V1, V2, VK यानि कि जो W के जो set है वो V1, V2, VK के linear combination के रूप में लिखे जा सकते हो और second condition हम चाहिए कि set of B जो है वो linearly independent है इन दोनों conditions को follow कर रहा है तो हम कह सकते हैं कि जो B जो है वो basis है B जो है वो basis है report W, W के लिए basis है, तो हमें क्या check करना होता है simply हमें check करना होता है कि जो V1, V2, V2 जो vectors है वो वो W के जो वेक्टर से वो V1, V2, VK के linear combination के रूप में लिखे जा सकते हैं या नहीं लिखे जा सकते हैं और उसके बाद check करते हैं कि set of B जो है वो linearly independent है या नहीं, अगर इन दोनों conditions को follow कर रहा होता है तो हम कहते हैं कि W जो है वो basis है for W then जो B जो है वो basis कर लाता है and W, और next video में यहाँ पर हम examples कुछ देखेंगे